नमस्कार उन सभी सेठ शेरनियों को, नमस्कार उन सभी साथियों को जो NVS नवोदय विद्यालय समिति के नॉन टीचिंग वेरियस पोस्ट पर वैकेंसी के लिए जिन्होंने अप्लाई किया है और हमारे चैनल पर तैयारी कर रहे हैं। आप सभी का इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को बता दें, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं NVS नवोदय विद्यालय समिति के लिए जो आपके लिए नॉन टीचिंग वेरियस पोस्ट पर वैकेंसी निकली हुई है, उसमें जो भी पोस्ट हैं, चाहे आपका जेएसए जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट हो, Mess Helper हो, या फिर आपका जूनियर सेक्रेटरी कैडर जेएनवी हो, या फिर आपका एमटीएस की वैकेंसी हो, या फिर आपका Mess Helper की वैकेंसी हो, फीमेल स्टाफ नर्स की वैकेंसी हो, लैब अटेंडेंट की वैकेंसी हो, प्लम्बर की वैकेंसी हो, इन सभी के लिए जो कॉमन सब्जेक्ट जी के रहने वाला है उसके लिए हमने क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं दोस्तों। तो टॉप टू फिफ्टी यहाँ पर क्वेश्चंस करते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कुल मिलाकर हम यहाँ पर एक हज़ार क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आज की वीडियो ये सेकंड पार्ट है जिसके अंदर आपको इतिहास पढ़ाया जा रहा है। क्या पढ़ाया जा रहा है? इतिहास। आपके लिए जो क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं साथियों, कमर को कस लीजिए, इतिहास की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। आज कंप्यूटर की क्लास भी चलाई और पर्यावरण यानी कि एनवायरनमेंट की क्लास भी स्टार्ट हो चुकी है। आज से ही आपको शाम को मैथ की क्लासेस भी मिलना शुरू हो जाएगी। तो जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं NVS की, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन क्वेश्चंस को। हिस्ट्री के वो क्वेश्चंस जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। फर्स्ट क्वेश्चन है साथियों, महाराजा रणजीत सिंह के साथ किसके विचार विमर्श के परिणाम स्वरूप अमृतसर की संधि हुई थी? आप सभी लोग अपने पेन को पेन और कॉपी लेकर बैठिएगा और अपने नोट्स बनाइएगा। तो महाराजा रणजीत सिंह के साथ किस, किसके विचार विमर्श के परिणाम स्वरूप अमृतसर की संधि हुई थी? तो ये हुई थी सर चार्ल्स मैटकॉफ के साथ। किसके साथ हुई थी? सर चार्ल्स मैटकॉफ के साथ महाराजा रणजीत सिंह महाराजा रणजीत सिंह की अमृतसर की संधि हुई थी। तो आपसे आपसे क्वेश्चन पूछ भी सकता है, अमृतसर की संधि का संबंध किससे है? तो सर चार्ल्स मैटकॉफ से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, किस शासक ने शासनकाल में बहमनियों ने अपनी राजधानी गुलबर्गा स्थान स्थानांतरित कर बीदर बनाई थी? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ऐसा कौन सा शासक है जिसने अपने शासनकाल में बहमनियों ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से स्थानांतरित कर दी थी और क्या बनाई थी? बीदर बनाई थी। तो ये बनाई थी अहमद शाह ने। किसने बनाई थी साथियों? अहमद शाह ने बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहां के शासक कौन था? सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी ने जब आक्रमण किया था तो वहां का शासक कौन था? तो वहां का शासक था साथियों भीम प्रथक, भीम प्रथम था। कौन था? भीम प्रथम, जो कि शासक था वहाँ का, जब सोमनाथ पर महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फतह उस सलातीन की रचना किसने और कब की? फतह उस सलातीन बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, इसको अंडरलाइन कर लीजिए कि रचना किसने और कब की थी, तो ईसामी ने की थी तेरह सौ पचासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सातकर्णी की मृत्यु के पश्चात उसके दो अल्पवयस्क पुत्रों वेदश्री और शक्तिश्री का संरक्षण किसने किया? सातकर्णी की मृत्यु के पश्चात उसके दो अल्पवयस्क पुत्रों वेदश्री और शक्तिश्री का संरक्षण किसने किया था? तो ये किया था नागनिका ने। किसने किया था साथियों? नागनिका ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हा, हॉल ने गाथा सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना किस भाषा में की थी? तो देखिए हॉल ने की थी और कौन सी थी? सप्तशती नामक ग्रंथ था। सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना किस भाषा में की थी? तो प्राकृत भाषा में की थी। किसमें की थी? प्राकृत भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शासक प्रत्येक पांचवें वर्ष प्रयाग में धार्मिक सम्मेलन किया करता था? देखिए कुछ आपको लगभग शुरुआत के आठ दस सवाल टफ लगेंगे, उसके बाद आसान क्वेश्चन अब आपके आने वाले हैं। तो कौन सा शासक था जिसने पांचवें वर्ष में प्रयाग में अपना धार्मिक सम्मेलन किया किया करता था? तो हर्षवर्धन था। कौन था? हर्षवर्धन, जो कि हर पांचवें वर्ष में प्रयाग यानी कि इलाहाबाद में, प्रयागराज में अपना धार्मिक सम्मेलन किया करता था। आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं? बहुत ही जबरदस्त सवाल, बहुत ही उम्दा सवाल। आपका प्रश्न है, भुवनेश्वर और पुरी के मंदिर किस शैली में बने हुए हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों नागर शैली में। किसमें बने हुए हैं? नागर शैली में। तो भुवनेश्वर और पुरी के मंदिर नागर शैली में बने हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, संगम युगीन ग्रंथ तोलक्कपियम तोलक्कपियम किस भाषा से संबंधित है, किस विषय से संबंधित है, माफ कीजिएगा, तो ये है व्याकरण और काव्य से। तो संगम युगीन ग्रंथ है तोलक्कपियम। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है तोलक्कपियम। क्वेश्चन कम आता है लेकिन एग्जामिनेशन में कभी-कभी टकरा भी जा सकता है। तो व्याकरण और काव्य से संबंधित क्या है? तोलक्कपियम संगम युगीन ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल किस राज्य में है? सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों मध्य प्रदेश में। किसमें है?
मध्य प्रदेश में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मध्य प्रदेश। चलिए साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपना अगला सवाल है, महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए किसने किया था? कितना ज़बरदस्त सवाल है। ये सवाल आपकी परीक्षा में टकरा सकता है कि महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए किसने किया था? तो बाल गंगाधर तिलक ने किया था। किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए इन्होंने किया था। बहुत ही ज़बरदस्त सवाल, उम्दा सवाल। सर्व किस सर्व कर किस पर लगाया जाता था? बहुत ही ज़बरदस्त सवाल है। सर्व कर किस पर लगाया जाता था? तो ये सिंचाई कर है, ये सिंचाई पर लगाया जाता था साथियों, सिंचाई पर लगाया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? तो मक्खल गोसाल है। कौन है? मक्खल गोसाल आजीवक संप्रदाय के संस्थापक हैं। सवाल पूछेगा, बार बार रिपीट करेगा, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? मक्खल गोसाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन का सिद्धांत प्रतिपादन किसने किया? कितना जबरदस्त सवाल, ये मैंने कल भी पढ़ाया था आपको। आर्थिक दोहन का सिद्धांत, आर्थिक दोहन का सिद्धांत ये उनने दिया है जिन्होंने पहली बार भारत की आय की गणना की थी, जिन्होंने पहली बार भारत की आय के बारे में बताया था, जिनको हम दादा भाई नेहरू जी कहते हैं। Poverty and un British rule in India, ये भी पुस्तक इनके द्वारा ही लिखी गई है। तो आपसे पूछ भी लेता है poverty and un British rule in India ये पुस्तक किसकी है? तो आंसर लगाइएगा दादा भाई नौरोजी। आपसे पूछ ले आर्थिक दोहन का सिद्धांत, आर्थिक दोहन का सिद्धांत, तो आंसर लगाइएगा दादा भाई नौरोजी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं साथियों। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, रॉलेट एक्ट भारत में कब लागू किया गया था? अरे वही सवाल जो आपके दिल में बसता है, वही सवाल जो आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, वही सवाल जो आपसे बार बार पूछा जाता है। सवाल होता है रॉलेट एक्ट, सवाल होता है जलियांवाला बाग हत्याकांड घटना किस सन में हुई थी? तो भैया इसी सन में हुई थी। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना 1919 में हुई थी। उसके बाद क्या आया था? रॉलेट एक्ट आया था। क्या आया था साथियों? रॉलेट एक्ट आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? गजब का सवाल, बहुत ही उम्दा सवाल, पेपर में टकराने वाला सवाल, परीक्षा में पूछा जाने वाला सवाल। सवाल क्या है, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? तो इसका आंसर होगा अट्ठावन ईसा पूर्व से। अट्ठावन ईसा पूर्व से विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं साथियों। वड़ावली एक प्राचीन स्थल है जहां उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर की खुदाई में सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले। यह स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है?
कौन सा स्थान है? बड़ावली। कौन सा स्थान है? बड़ावली। सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले, कब मिले? उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में मिले। कुछ नहीं पूछेगा आपसे, सिर्फ एक बात पूछेगा, बड़ावली जिसका संबंध सिंधु सभ्यता से है, आज भारत में किस राज्य से संबंधित है? आपको आंसर लगाना होगा हरियाणा। क्या लगाना होगा? हरियाणा। अरे पूछ ले आपसे, क्या पूछ ले? लोथल। जो सवाल कल मैंने आपसे पूछा था वही सवाल लोथल पूछ ले, लगा दो आंसर गुजरात में। क्या? हाँ, गुजरात में। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य कहाँ प्राप्त हुआ है? अरे खोपड़ी, खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य जो कि सिंधु सभ्यता से संबंधित है, कहाँ पर प्राप्त हुआ है? कालीबंगा में प्राप्त हुआ है साथियों। कहाँ पर? कालीबंगा में प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में ऐसी कन्याओं के उदाहरण भी मिलते हैं जो दीर्घकाल तक अथवा आजीवन अविवाहित रहती थी। ऐसी कन्याओं को क्या कहते थे? गजब का सवाल है ये तो, सवाल ही अपने आप में विचित्र है। इस सवाल ने तो इतिहास तोड़ दिया, क्योंकि कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, एसएससी में टकरा टकरा के प्रश्न आता है। तो प्रश्न है, ऋग्वेद में ऐसी कन्याओं के उदाहरण भी मिलते हैं जो दीर्घकाल तक अथवा आजीवन अविवाहित रहती थी। ऐसी कन्याएँ जो आजीवन अविवाहित रहती थी, ऐसी कन्याओं को हमारा पवित्र ग्रंथ ऋग्वेद क्या कहता है साथियों? अमाजू कहता है। क्या कहता है? अमाजू कहता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश के राज <clears throat> कौशल देश में कौन राज्य करता था? महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश में कौन राज्य करता था? तो इसका सही जवाब होगा प्रसेनजित। प्रसेनजित महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश का, अ, कौशल देश में राज्य करता था। कौन करता था? कौशल देश में शासन करता था। महात्मा बुद्ध के समय का सम्राट कौन था? तो प्रसेनजित था। प्रश्न पूछेगा, टकराएगा, एग्जाम में फतेह करके आना है। नेक्स्ट है, किस शासक ने वैशाली का परित्याग करके पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी बनाया? किस शासक ने वैशाली का परित्याग करके पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी बनाया? तो पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी साथियों कालाशोक ने बनाया। किसने बनाया? वैशाली का परित्याग कर दिया और पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी बना दिया। तो ऐसा सम्राट हुआ कालाशोक सम्राट हुआ। सम्राट का नाम है कालाशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? अरे कलिंग युद्ध वही युद्ध जिसने सम्राट अशोक के हृदय को परिवर्तित कर दिया। सम्राट अशोक के हृदय को परिवर्तित कर उस नरसंहार को देख उन्होंने अपने हृदय को परिवर्तित कर बौद्ध धर्म को ग्रहण कर, ग्रहण कर लिया और अपना पूरा शासन, अपना पूरा, अ, जो राज्य है वो पूरा का पूरा अपने पुत्र को सौंप दिया, यानी कि महेंद्र वर्मन को शासक बना दिया। किसको? महेंद्र वर्मन को शासक बना दिया और स्वयं बौद्ध धर्म में लीन हो गए। इनका नाम सम्राट अशोक है और इनके किस शिलालेख में, किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है? तो साथियों तेरहवें शिलालेख में मिलता है। किसमें मिलता है? तेरहवें शिलालेख में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, पुष्यमित्र शुंग ने किस शासक की हत्या कर पाटलिपुत्र की गद्दी पर अधिकार कर लिया था? एक ऐसा शासक जिसने बृहद्रथ की हत्या की। किसकी हत्या की? बृहद्रथ की हत्या की। और किस पर बैठ गया था? गद्दी पर बैठ गया था। नाम है शासक का पुष्यमित्र शुंग। किसकी हत्या? बृहद्रथ की हत्या। साथियों प्रश्न पूछेगा आपसे, क्वेश्चन किस क्वेश्चन किस टाइप से पूछेगा कि एक और शासक का नाम बताइए जिसने जिसने हत्या की थी दूसरे राजा की, नाम है घनानंद। अरे घनानंद की हत्या करने, घनानंद की हत्या की थी किसने? मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य ने। किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने घनानंद की हत्या कर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, चालीस गुलामों का दल, चालीस गुलामों के दल का विनाश किस सुल्तान ने किया था? इतना जबरदस्त सवाल, पेपर की खोपड़ी में छेद करने वाला सवाल। अरे ये तो वो सवाल है जो कि आपकी परीक्षा में टकराएगा। चालीस गुलामों का दल, चालीस गुलामों के दल का विनाश किस सुल्तान ने किया था? जवाब हो जाएगा बलबन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? वाह मेरी सवाल, इतना जोर का सवाल, कितना जबरदस्त सवाल, पेपर में टकराएगो सवाल, आएगो सवाल। दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? सही जवाब हो जाएगा इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, रॉबर्ट क्लाइन, रॉबर्ट क्लाइव, देखिए क्लाइव लिखा है, रॉबर्ट क्लाइव पूरा नाम है। रॉबर्ट क्लाइव ने सैनिक सुधारों के लिए सेना को तीन भागों में बांट दिया। सेना का एक भाग मुंगेर में, दूसरा भाग बांकीपुर में नियुक्त किया गया, तीसरा भाग कहाँ नियुक्त किया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा इलाहाबाद में। इलाहाबाद में तीसरा भाग इसका नियुक्त किया गया था। तो रॉबर्ट क्लाइव ने सैनिक सुधारों के लिए सेना के तीन भाग किए, पहला भाग मुंगेर में, दूसरा भाग बांकीपुर में और तीसरा भाग इलाहाबाद में नियुक्ति किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, प्रसिद्ध प्रश्न पूछेगा, बीबी का मकबरा लगा लो, अरे स्टार लगा लो साथियों, स्टार आ गया पेपर वाला सवाल। प्रसिद्ध बीबी का मकबरा किसकी यादगार में बनवाया गया था? तो ये बनवाया था औरंगजेब ने बनवाया था अपनी बीबी बेगम रबिया दुरानी की यादगार में, औरंगाबाद के अंदर इसको बनवाया गया था। तो किसकी याद में? रबिया दुरानी की यादगार में। कहाँ पर? औरंगाबाद में। किसने? औरंगजेब ने। नाम क्या है? बीबी का मकबरा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं साथियों। अगला सवाल है, प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे? बाज के चित्रकार कौन है? तो उस्ताद मंसूर। जवाब लगा लीजिए, उत्तर लगा लीजिए, उस्ताद मंसूर आपके सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रसिद्ध ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि और दूसरा है लीलावती के लेखक कौन है? सिद्धांत शिरोमणि, लीलावती, इन दोनों के लेखक कौन है? तो सही जवाब हो जाएगा साथियों भास्कराचार्य। प्रसिद्ध ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती के लेखक हैं भास्कराचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, शिशुपाल वध किसकी कृति है? शिशुपाल वध किसकी कृति है? तो माघ की कृति है। किसकी? माघ की कृति है शिशुपाल व्रत, शिशुपाल वध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्यादवाद का अर्थ है, स्यादवाद का अर्थ क्या है? तो स्यादवाद का अर्थ होता है शायद है भी और नहीं भी, शायद है भी और नहीं भी, ये होता है अर्थ किसका? स्यादवाद का। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, अकबर का शिक्षक कौन था? अकबर का गुरु का नाम कौन था? अकबर के शिक्षक का नाम क्या था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मीर अब्दुल लतीफ़। मीर अब्दुल लतीफ़ किसके गुरु का नाम था? किसके गुरु का नाम था? अकबर के गुरु का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा, अरे लगा लो टिक, लगा लो स्टार, प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां ने किसको भेंट किया था? तो मीर जुमला को भेंट किया था। किसको? मीर जुमला को। प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां ने किसको भेंट किया था? मीर जुमला को भेंट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, शाहजहां ने महाकविराय की पद्धति किसको दी? महाकविराय, महाकविराय, शाहजहां ने महाकविराय की पद्धति किसको दी? तो पंडित जगन्नाथ को दी। पंडित जगन्नाथ जिनको महाकविराय कहा जाता था शाहजहां के दरबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, अकबर के समय बनी पहली महत्वपूर्ण इमारत थी। अरे अकबर के समय पर, अकबर के समय पर अकबर ने एक और इमारत बनवाई जिसका नाम था, अरे आपको पता होगा, फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने करवाया? अकबर ने करवाया। अरे अकबर ने करवाया किसकी विजय के उपलक्ष्य में? गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया था। तो अकबर के समय पहली बनी महत्वपूर्ण इमारत थी हुमायूं का मकबरा। कहाँ पर? हुमायूं का मकबरा बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, प्रश्न पूछेगा कौन सा मुगल शासक शाही दरवेश, शाही दरवेश जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था?
कौन सा मुगल शासक शाही दरवेश और जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? कौन सा जाना जाता था बताइए? शाही दरवेश, जिंदा पीर, लगा लो आंसर औरंगजेब। औरंगजेब शाही दरवेश और जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, अंतिम सम्राट कौन था? अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? प्रश्न ये पूछा है। अरे पहला मौर्य सम्राट कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था। चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा था बिंदुसार, बिंदुसार का बेटा था सम्राट अशोक, सम्राट अशोक का बेटा था महेंद्र वर्मन। और ये सीरीज चलती रही और अंत किस पर हुआ? बृहद्रथ पर हुआ था। किस पर हुआ था? बृहद्रथ पर। तो अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? बृहद्रथ था साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्ष की पराजय किसके हाथों हुई? अरे हर्ष की पराजय, हर्ष यानी कि हर्षवर्धन, हर्षवर्धन की पराजय पुलकेशिन द्वितीय के हाथों हुई थी। किसके हाथों? पुलकेशिन द्वितीय के हाथों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ललितादित्य किस राज्य का शासक था? गजब का सवाल, कश्मीर का। आप इस पर टिक लगाइएगा, हर्ष की पराजय किसके हाथों हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और लगा लीजिए टिक। अरे जितनी टिक लगा सको उतनी टिक लगाओ, जितने स्टार बना सको उतने स्टार बनाओ। ये पेपर आपके पेपर में टकराएगा, परीक्षा में पूछा जाएगा। महत्वपूर्ण सवाल है, हुमायूं नामा किसकी कृति है? हुमायूं नामा, अरे एक था अकबर नामा, लगा लो टिक, अकबर नामा, और एक बन गया हुमायूं नामा। अरे हुमायूं नामा ये किसकी कृति थी? अबुल फजल की। किसकी कृति थी? अबुल फजल की। और हुमायूं नामा की बात करें तो ये है गुलबदन बेगम की। किसकी है साथियों? गुलबदन बेगम की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मालिक हो हुए भी खान हो गया, एक मालिक हो हुए भी खान हो गया, फिर सुल्तान बन गया, कौन था? एक मालिक था वो खान हो गया, फिर सुल्तान बन गया। अरे जवाब लगा लो बलबन। क्या लगा लो? बलबन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अभी 10-12 क्वेश्चन और करेंगे। बहमनी राज्य के विघटन के उपरांत दक्षिण में कितने मुस्लिम राज्यों का उदय हुआ? बहमनी राज्य का विघटन होता है और बहमनी राज्य के विघटन के उपरांत दक्षिण में पाँच मुस्लिम राज्यों का उदय होता है। कितने राज्यों का? पाँच मुस्लिम राज्यों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यकाल में विवाह कर किस राज्य में लिया जाता था? मध्यकाल में विवाह कर, ये सवाल टिक लगा लीजिए, विवाह कर किस राज्य में लिया जाता था तथा किस विवाह को इस कर से मुक्त रखा गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विजयनगर राज्य और विधवा पुनर्विवाह को। विजयनगर राज्य, तो इसका जवाब हो जाएगा जो राज्य पूछा है। मध्यकाल में विवाह कर किस राज्य में लिया जाता था? तो विजयनगर में लिया जाता था। प्रश्न पूछ सकता है साथियों, आज की डेट का सवाल, विजयनगर विजयनगर एक नया जिला बन चुका है, ये भी सवाल पूछ सकता है। और विजयनगर कहाँ पर है? तो आपका कर्नाटक के अंदर स्थित है विजयनगर। तो विवाह कर विजयनगर में ही लिया जाता था। कहाँ पर लिया जाता था? विजयनगर में ही लिया जाता था। और विधवा पुनर्विवाह ये किस विवाह को कर आ, किस विवाह को इस कर से मुक्त रखा गया था? विधवा पुनर्विवाह को इस कर से मुक्त रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय चिकित्सक चरक लगा लो, लगा दो आग पानी में, जवानी उसे कहते हैं। अरे छीन लो सिलेक्शन कहानी उसे कहते हैं। तो टिक लगा लो, इंपॉर्टेंट है। चरक किस शासक के दरबार में थे? तो कनिष्क के दरबार में। किसके दरबार में साथियों? कनिष्क के दरबार में चरक थे। किसके दरबार में? कनिष्क के दरबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत मीर बख्शी किस विभाग की देखभाल करता था? अरे मीर बख्शी अकबर के शासनकाल में सैनिक विभाग की देखभाल करता था। मीर बख्शी जिसे कहते हैं, मीर बख्शी जिसे कहते हैं, सैनिक विभाग का ये पदाधिकारी था। नेक्स्ट है, त्रिवनापल्ली के घर में क्लाइव किसकी रक्षा की? त्रिवनापल्ली के घर में क्लाइव ने किसकी रक्षा की? तो ये सवाल प्रश्न पूछेगा तो पूछेगा तो मोहम्मद अली आप लगा दीजिएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में हिरण्यमर्म की उपाधि किसे दी गई है? लगा लो टिक आंसर, महत्वपूर्ण सवाल है। ऋग्वेद में हिरण्यमर्म की उपाधि किसको दी गई है? तो इंद्र को दी गई है साथियों। किसको? इंद्र को ऋग्वेद में हिरण्यमर्म की उपाधि दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यम द्वारा नचिकेता और उसके तीन वर प्राप्त करने की कहानी किसमें वर्णित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कठोपनिषद में। किसमें? कठोपनिषद में। इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण सवाल ये नहीं है, लेकिन ये सवाल आपका बहुत महत्वपूर्ण है। कौटिल्य कहाँ का ब्राह्मण था? कौटिल्य कहाँ का ब्राह्मण था? पेपर में आएगा, तक्षशिला का ब्राह्मण था, जिसका दूसरा नाम था विष्णुगुप्त। क्या नाम था? विष्णुगुप्त। जिसने अपने केस, अपने सिख, जो अपनी सिख होती है, यानी कि अपनी शिखा, अपनी शिखा में गांठ खोल दी थी और कह दिया था, जब तक इस राजा को मैं नहीं हरा दूँगा तब तक मैं चैन से नहीं बैठूँगा। अरे वही चाणक्य जिसने घनानंद को सम्राट मौर्य की, चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से हराया था और गद्दी से उतार दिया था और मौर्य साम्राज्य की स्थापना करने में सहायता प्रदान की थी। नेक्स्ट है कौमुदी महोत्सव। लगा लो टिक। कौमुदी महोत्सव नामक पुस्तक किस शासक के सफलता और उपलब्धियों का वर्णन है? तो चंद्रगुप्त मौर्य की। किसकी? चंद्रगुप्त मौर्य की। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, कलहण की रज कलहण की राजतरंगिणी में वर्णित अंतिम शासक कौन था? कलहण की राजतरंगिणी में वर्णित अंतिम शासक जय सिंह था। कौन सा साथियों? जय सिंह। कलहण की राजतरंगिणी में वर्णित अंतिम शासक कौन था? जय सिंह था।
कुतुबुद्दीन का मकबरा कहाँ स्थित है? लगा लो टिक। कुतुबुद्दीन का मकबरा लाहौर में स्थित है साथियों। कहाँ पर? लाहौर में। नेक्स्ट है, रजिया की असफलता का सबसे बड़ा कारण माना जाता है। रजिया की असफलता का सबसे बड़ा कारण माना जाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा तुर्क अमीरों का षड्यंत्र और उनकी महत्वाकांक्षा। तुर्क अमीरों का षड्यंत्र और उनकी महत्वाकांक्षा ही रजिया की असफलता का सबसे बड़ा कारण माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, दिल्ली के किस सुल्तान ने अपने सिक्के से खलीफा शब्द हटाया? सिक्के से खलीफा शब्द हटाया मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली के सुल्तान थे जिन्होंने सिक्के से खलीफा शब्द हटाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है और अंतिम प्रश्न इस वीडियो का, पुरंदर के घेर में तोपखाने के अधिकारी के रूप में किसे विदेशी यात्रा ने भाग लिया? तो किसी विदेशी यात्री ने भाग लिया तो उसका सही जवाब है मनुची। क्या है? मनुची, पुरंदर के घेर के तोपखाने में। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। लगभग 26 से 27 मिनट का आपका वीडियो हो चुका है। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नवोदय विद्यालय समिति की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने सभी साथियों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल कोई भी फ्रेंड्स ना भूले। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, take care, bye bye, love you to all.